हेलो एवरीवन, कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे। मैं शिवानी आप लोग को स्वागत करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, चाय बनाने से पहले दवाई डालना बहुत ही ज़रूरी है, तो इस वीडियो में बने रहें और पूरा देखें कि क्यों डालना ज़रूरी है। आज जो वीडियो लेकर आई हूँ बहुत ही यूज़फुल है, जो बहुत काम आने वाला है आप लोग को। तो फ्रेंड्स देखिए, घर और किचन के काम तो हम डेली ही करते हैं, टिप्स एंड ट्रिक्स से करें तो हमारा काम जो है बहुत ही आसान हो सकता है और बहुत सारे चीज़ से हम बचत भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से चावल जो कि हम डेली ही बनाते हैं ना, तो हमें इसे क्या करना है, जैसे कि ये जो हम चावल डेली बनाते हैं ना, वही चावल लिए हैं। तो देखिए थोड़ा सा परिवार को भी हमें ये सब खाने पाने खाने पीने का चीज़ जो होता है खाने का, जिसे मार्केट से लेकर आते हैं, तो हमें इसे थोड़ा चेक करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आप देखकर पता नहीं लगा सकते हो कि इस चावल में मिलावट है या फिर देखने में तो एक जैसा ही लगेगा। देखिए हम चेक करने के लिए एक टिप्स बता रही हूँ जो कि बहुत ही काम का है। इस तरीके से आप गिलास में पानी ले लो, थोड़ा सा आधा, ज़्यादा भरकर नहीं लेना है। और ये गर्म पानी नहीं है, ये ठंडा पानी है, ठीक है। तो कोई सा भी पानी ले सकते हो, गर्म पानी ज़रूरी नहीं है। और इस तरीके से कटोरी में चावल जो है हमें दो चम्मच लेना है, ठीक है। और इसे डाल लेना है गिलास में। और इसको डालने के बाद हमें मिलाकर पाँच मिनट के लिए इस तरीके से छोड़ देना है। देखिए तो इसे हमें छोड़ देना है, पाँच मिनट के बाद हमें इसको देखना है। तो ये जैसे कि पानी के ऊपर आ गया तो आप समझिए कि ये जो है चावल में मिलावट है। और ये ऊपर नहीं आया, नीचे रह गया, तो आप समझिए ये चावल हमारा जो है बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो आप इससे पता लगा सकते हो। अगले एक और वीडियो बनाए थे जिसमें हम बताए थे कि चावल को चेक कैसे किया जाता है। तो ऐसा बहुत टिप्स है जो कि हम पता कर सकते हैं कि हमारा चावल में मिलावट है या खाने पीने के जो भी चीज़ें हैं हम उसको चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बताना कि मेरे वीडियो कहाँ से वॉच कर रहे हो, ठीक है, ताकि हम आप लोग को थैंक यू भी कर सकें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हो प्लास्टिक का है, इस तरीके से हमें इसको क्या करना है, जैसे कि हमें एक में ही इस तरीके से डाल देना है। तो देखिए ये जो है ना, ये प्लास्टिक का एक थैले में आता है इस तरीके से, जो कि हम इसको फेंक देते हैं। तो देखिए हमें क्या करना है, जैसे कि हमें लेना है यहाँ पे एक डबल टेप। तो ये तो हर घर में ही डबल टेप इस तरीके से रहता है ये फ्रेंड्स। देखिए तो हमें इसको क्या करना है, इस तरीके से जैसे कि दीवार पे हमें इसे चिपका देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको जो है ना, जैसे कि किचन है तो आप किचन में इस तरीके से चिपका सकते हो, नहीं तो फिर बोर्ड है जहाँ पे आप जैसे कि बोर्ड के बगल में आप वहाँ भी चिपका सकते हो।
और जानते ही हो कि छोटे-छोटे किचन की वजह, किचन जो होते हैं ना, तो वहाँ पे हमारा बहुत सारा सामान नहीं आ पाता है और फिर हम दीवार में जो है इस तरीके से कील भी नहीं ठोक सकते हैं। तो देखिए हमें क्या करना है, इस तरीके से डबल टिप लेना है और देखिए कितना सारे चीज़ हम इस तरीके से डाल सकते हैं इसमें, है ना। कमाल का आइडिया है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। हम बहुत सारे चीज़ ऐसा ऐसा छोटे-छोटे चीज़ से, ये देखने में छोटी चीज़ है बट जो ये है बहुत ही काम आने का चीज़ है, है ना। जैसे कि इतना सारे चीज़ हमें छोटे जगह में आ गया है, तो आप सोचिए फ्रेंड्स कि कितना अच्छा चीज़ है ये, जैसे कि हम इसमें कुछ भी रख सकते हैं। जैसे कि देखिए ये चार्जर हो गया, छोटे-छोटे चार्जर है ना, तो जैसे बोर्ड के पास हम लगाए हैं तो वहाँ पे तो बस चार्जर का रखने का जगह नहीं होता है। जैसे कि हम चार्ज मोबाइल में लगाते हैं तो इस तरीके से फिर हमें जो छोटे-मोटे चार्जर होते हैं इधर उधर रख देते हैं तो फिर हमें नहीं मिल पाता है, और एक जगह रहेगा तो फिर हमारा एक जगह ही रहेगा। चलिए अगले देख लेती हूँ, जैसे कि यहाँ पे किचन में आ गए हैं। तो देखिए किचन में आ गए हैं तो किचन में इस तरीके से डबल टेप हमें चिपका लेना है और इसको भी इस तरीके से चिपका देना है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि हमारे जो है चूल्हे जब भी हम यूज करते हैं लाइटर इस तरीके से, तो हमारा लाइटर बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाता है। तो देखिए ख़राब होने का कारण है जैसे कि हमारे ये लाइटर है नीचे में रखते हैं, पानी इसमें जाता है तो इसके वजह से ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो आप इसको क्या कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है लाइटर को अच्छे से इसमें डालकर रख दें, ताकि ये जब भी हमें काम लगे तो इससे हमें निकाल लेना है और फिर वहीं पे रख देना है। तो है ना कमाल का ये चीज़, है छोटा पर कितना सारा इसमें हम काम ले सकते हैं इसको। तो चलिए फ्रेंड्स अगले टिप्स देख लें और ज़रूर बताना फ्रेंड्स आप लोग कि मेरा कौन सा ऐसा टिप्स है जो कि आप लोग को अच्छा लगे लगा है, ठीक है, ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में बताना फ्रेंड्स। तो यहाँ पे प्याज, जैसे कि देखिए गर्मी का तो दिन आ ही गया है, तो सभी लोग पसंद करते हैं कि जैसे हमें प्याज छीलना है और या फिर है सब्जी काटना है तो किचन में खड़े होकर नहीं करते हैं। वो सोचते हैं कि हम पंखे के नीचे जाएंगे और फिर पंखे के नीचे ही कट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जैसे कि हम ये छिलके जो छील कर यहाँ पे किचन में हम इस तरीके से गिरा रहे हैं, तो ये सोच रहे हैं कि गंदा भी तो हो ही रहा है और उसके बाद फिर क्या होगा, जब हम रूम में छीलेंगे इस तरीके से तो पंखा जब चलेगा तो इधर उधर फैल जाएगा। तो आप क्या करें, एक कटोरी पानी ले लें थोड़ा सा, उसमें आप सारा प्याज का छिलका जो है आप उसी में डालें। प्याज का छिलके से भी ऐसा ऐसा टिप्स है जो कि बहुत काम आता है। ये जो प्याज के छिलके हम लोग फेंक देते हैं, इससे बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो कि हम इसे यूज में ले सकते हैं। अगले वीडियो में लेकर आएंगे फ्रेंड्स, आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। यहाँ पे देखिए प्याज तो हमारा छिल चुका है। अब हम अगले टिप्स देख लेती हूँ। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, ये प्याज छीलना बहुत मुश्किल का काम है। जैसे कि प्याज छीलो तो आँख में इतना जलन होता है कि इसकी वजह से हमें रोना भी आ जाता है, है ना। तो देखिए आप क्या करो, एक थोड़ा सा प्लेट में इस तरीके से पानी लेकर और तभी प्याज काटें। आप इस टिप्स को एक बार फॉलो कर कर देखना, आपका आँख में नहीं लगेगा, जरा सा भी जलन नहीं होगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब तो ये प्याज कट हो रहा है और काट भी रहे हैं, तो कितना आदमी इसे काटना भी नहीं चाहते हैं क्योंकि इसका स्मेल जो है वो हाथ में लग जाता है तो फिर जल्दी नहीं जाता है और कितने लोग को ये बर्दाश्त नहीं होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम एक टिप्स लाई हूँ जो कि बहुत ही काम का है। तो चलिए आप डरिए नहीं कि इतना सारा प्याज कट किए हैं तो अब हमारे हाथ का स्मेल नहीं जाएगा। देखिए एक इस तरीके से एक आलू लेना है और कट कर लेना है और इस तरीके से हाथ पे इस तरीके से लगा लेना है। इससे क्या होगा कि आपका जो है हाथ में स्मेल वो सारा हट जाएगा। और इसे हाँ ध्यान में रखना, धोना नहीं थोड़ा देर के लिए। चलिए तो यहाँ पे देख रहे हैं जैसे कि हम चाय बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक गिलास, छोटा सा गिलास से हम पानी डाले हैं इसमें और फिर हम इसमें डाले हैं चाय पत्ती। ये चाय पत्ती जो है हम डाल दिए और इसे खौलाने तक थोड़े समय इंतज़ार करना है। और ये जो है ना चाय बनेगा, ऐसा कमाल का चाय बनेगा ना फ्रेंड्स कि आप कभी सोचे भी नहीं होंगे, ठीक है। इसमें ऐसा चीज़ हम डालेंगे जो कि इसका स्वाद तो दुगना हो जाएगा। और फिर एक बार आप देख लोगे इसे तो फिर ज़रूर इसे एक बार कर कर देखना, ठीक है ना। ये जो है ना टिप्स जो आज हम बताने जा रहे हैं बहुत ही काम का है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक छकना लिए हैं जिसे हमें छान लेना है थोड़ा सा। और हाँ, आप जैसे कि देखें इसमें चीनी नहीं डाले हैं, सिर्फ चाय पत्ती डाले हैं। और बस एक कटोरी में इस तरीके से ले लेना है। और फिर यहाँ पे देखिए जो है इस तरीके से ये आप एक्सपायर्ड दवाई घर पे तो ही रहता है, इस तरीके से बहुत सारे चीज़ पड़े हुए रहते हैं जो कि हम फेंक देते हैं, उसे काम में नहीं लेते हैं। आज के बाद तो आप फेंकोगे नहीं फ्रेंड्स, ये जो है एक्सपायर्ड दवाई जो है आप नहीं फेंकोगे, आप अच्छे से संभाल कर रखोगे। क्योंकि ऐसा ऐसा टिप्स बहुत सारे चीज़ हैं जो कि हमें ये एक्सपायर दवाई से हम बहुत सारे चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मिला लेना है और देखिए मिलाने के बाद क्या करना है, इस तरीके से एक रुई लेना है। और गैस स्टोव हम तो रात में साफ़ कर कर सो ही जाते हैं, और ये दिन हो या रात हो, इस तरीके से जो है हमें रुई में लेकर और गैस चूल्हे पर इस तरीके से सफाई करने के बाद रख देना है। इससे क्या होगा, ना तो कोकरे जाएगा ना तो छिपकली आएगा, इसकी सुगंध उसे बर्दाश्त नहीं होता, इसका जो स्मेल है उसे बर्दाश्त नहीं होता, वो आसपास नहीं भटकेगा। तो आज का टिप्स आप लोग को कैसा लगा ज़रूर बताना फ्रेंड्स, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना। Bye bye.